Hello friends, my name is Umesh Paliwal. I am the co-founder of UnlistedZone. दोस्तों, आज का बड़ा ही इंटरेस्टिंग वीडियो है जहां पे मैं डिस्कस करूंगा NSE share को। NSE मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। इस पूरे वीडियो के अंदर इसकी एनालिसिस हम करेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के अंत में अगर आपके पास कोई भी क्वेरी है, कोई भी सवाल है NSE को लेके, वो हमारे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे उनका रिप्लाई करूंगा। जैसा कि आप देख रहे हैं की Takeaways क्या होने वाले हैं इस वीडियो में। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि NSE जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, ये पैसा कैसे कमाता है, कौन-कौन से जरिए हैं जिसके थ्रू ये पैसा कमाता है। सेकंड, हम स्टडी करेंगे इसकी financial performance in the last 5 years. Third, हम देखेंगे कि इसके अंदर शेयर होल्डर्स कौन-कौन है, किस-किस के पास NSE का शेयर आज की डेट में है। फिर हम इसकी एनालिसिस करेंगे Peer Analysis, यानी जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो लिस्टेड स्टॉक है उससे हम इसको कंपेयर करने की कोशिश करेंगे। फिर हम देखेंगे कि अनलिस्टेड शेयर्स, इसका जो अनलिस्टेड मार्केट के अंदर शेयर प्राइस है उसकी मूवमेंट पिछले 2 साल में कैसी रही है, और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानेंगे NSE के बारे में, और अंत में बताएंगे कि इसको बाई कैसे किया जाता है। अगर आपको NSE का शेयर बाई करना है तो उसका क्या तरीका है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, NSE स्टॉक एक्सचेंज कैसे पैसा कमाता है इसको समझाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का जो स्थापना हुई थी वो 1992 में की गई थी। इसको फॉर्मेशन करने का जो मकसद था वो ये था कि 1992 से पहले क्या होता था कि जितना भी ट्रेड होता था वो सब ऑफलाइन ट्रेड होता था। जितने भी स्टॉक्स खरीदे या बेचे जाते थे वो फिजिकल फॉर्म में किए जाते थे। तो जो मार्केट था वो एक सिक्योर मार्केट नहीं था। वहां पर क्या होता था कि बहुत फेक सर्टिफिकेट्स बनते थे। आपने 92 का स्कैम देखा है, हर्षद मेहता की मूवी सबने देखी होगी। तो उस समय बड़े-बड़े स्कैम हुआ करते थे और मार्केट जो था वो कुछ ब्रोकर्स उसको चलाते थे। तो गवर्नमेंट ने ये फैसला किया कि एक हमारे पास ऐसा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज होना चाहिए जो डिजिटल हो, इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड कराता हो, जितने भी स्टॉक्स हो वो डीमैट फॉर्म में हो। तो इसको नजर रखते हुए एक ट्रांसपेरेंसी मार्केट के अंदर लाने के लिए NSE की स्थापना 1992 में की गई थी। अब जानेंगे कि how national stock exchange earns money, ये पैसा कैसे कमाता है दोस्तों। तो जैसा कि आपको A B C D E F ये पांच, ये छह तरीके नजर आ रहे हैं, तो इनको समझते हैं धीरे-धीरे कि ये कैसे पैसा कमाता है। पहला trading fees. NSE gives an option to trade in cash market, index and stock derivatives and currency derivative. ये हमको पता है कि अगर आपको किसी भी कंपनी का शेयर खरीदना है या बेचना है, या तो आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट करते हो या ट्रेडिंग करते हो, या फिर अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर काम करते हो, इंडेक्स के अंदर या फिर स्टॉक्स के अंदर, या फिर आप करेंसी को फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेड करते हो। तो ये जितने भी फैसिलिटीज हैं, जब भी आप एक्सचेंज के थ्रू करते हो तो आपको कुछ ना कुछ मिनिमम चार्जेस देने पड़ते हैं। तो इस तरीके से ट्रेडिंग फीस के थ्रू सबसे बड़ी इनकम आती है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को।
सेकंड है लिस्टिंग फ़ीस। तो लिस्टिंग फ़ीस क्या होती है कि मान लेते हैं आपको पैसे की ज़रूरत है, आप एक बिजनेसमैन है, आपको पैसे की ज़रूरत है, तो आप अपना आईपीओ लेके आओगे। जब आप अपना आईपीओ लेके आते हो तो अपने शेयर्स को स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट करते हो, तो जब वो लिस्टिंग होती है तो उसकी आपको फ़ीस देनी पड़ती है, और साल की फिर एक एएमसी भी होता है, एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस होते हैं, वो भी आपको पे करने पड़ते हैं। तो सेकंड सोर्स ऑफ़ इनकम है लिस्टिंग फ़ीस। तीसरा है को लोकेशन फ़ीस। को लोकेशन में दोस्तों क्या होता है कि NSE क्या करता है कि जैसे जो बड़े बड़े ब्रोकर्स होते हैं उनको NSE के अंदर ही जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का ऑफ़िस है वहाँ पे ही एक इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी करके देता है जहाँ से वो ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, उसकी इनिशियल फ़ीस होती है, क्योंकि पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर आपको बना के देता है, तो अगर आप फुल रैक सर्विस लोगे तो उसमें लगभग बारह लाख आपको देना पड़ता है, अगर आप हाफ़ रैक सर्विस लोगे तो छह लाख रुपए देना पड़ता है। तो वहाँ पर बेसिकली क्या होता है कि आपको फास्ट डेटा मिलता है जिससे आप ट्रेड कर सकते हो। तो बहुत सारे ब्रोकर्स जो ये को लोकेशन फैसिलिटी लेते हैं तो उसके लिए ये फ़ीस चार्ज करता है। तो ये जो ए बी सी मैंने आपको बताया, ट्रेडिंग फ़ीस, लिस्टिंग फ़ीस और को लोकेशन फ़ीस, ये मेन सर्विसेज है NSE की। लगभग लगभग 94 से 95 परसेंट जो NSE की इनकम आती है वो इनसे आती है। जो नीचे है डीईएफ, वो है डेटा फीडिंग सर्विस, टेक्नोलॉजी और education services. Data feeding services दोस्तों क्या होती है कि आपने देखा होगा आपका जो ब्रोकर होता है वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से प्राइसेस को फेच करता है, ठीक है, और प्राइसेस को आपकी ब्रोकर ऐप पे दिखाता है, तो उसके लिए उसको पैसा पे करना पड़ता है हर साल। NSE के अंदर ए टू जेड चीजें अपडेट होती हैं, जैसे कोई भी कंपनी के रिज़ल्ट आते हैं वो उसको अपडेट करने पड़ते हैं, ठीक है। अगर किसी भी स्टॉक का किसी भी स्टॉक का अगर फाइव परसेंट से टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट अगर उसका सर्किट चेंज होता है, सर्किट फ़िल्टर चेंज होते हैं, तो वो इंफॉर्मेशन स्टॉक एक्सचेंज में आपको मिलती है, ठीक है। Shareholding pattern चेंज होता है वो इंफॉर्मेशन मिलती है। अगर कोई बल्क डील हो रही है तो वो इंफॉर्मेशन मिलती है। तो बड़ी बड़ी जो टेक फिनटेक कंपनीज़ होती हैं वो ये डेटा NSE से फेच करती हैं अपने जितने भी कंज्यूमर्स होते हैं उनको डायरेक्ट प्रोवाइड कराने के लिए, तो वहाँ पे ये डेटा फीडिंग सर्विस के थ्रू चार्ज करती है। ई है टेक्नोलॉजी। तो दोस्तों जैसा आपको पता है कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो है वो इंडिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है, ठीक है, उसके पास टेक्नोलॉजी है। तो अब ये सेम टेक्नोलॉजी ये अदर कंट्रीज़ को सेल आउट भी करती है। फॉर एग्जांपल अभी ये साउथ ईस्ट एशिया में एक्सचेंजेस लगा रहे हैं, वहाँ पर डिपॉजिट सर्विसेज़ दे रहे हैं, तो वो एक आर्म है NSE का जहाँ से वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करके पैसा कमाता है। और लास्ट है एजुकेशन सर्विसेज़। एजुकेशन सर्विसेज़ के अंदर क्या है कि इसकी एक सब्सिडरी कंपनी है जिसका काम यह है कि इंडिया के अंदर एजुकेशन, फाइनेंशियल मार्केट की एजुकेशन प्रोवाइड कराना। अब नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे revenue ब्रेकअप।
जैसे कि आप देख रहे हो कि ट्रेडिंग से ये लगभग 85.9% पैसा कमाता है, लिस्टिंग फीस से 4.1%, को-लोकेशन से 6% एंड अदर सर्विसेज 3.6%। यानी इसकी जो मेन तीन सर्विसेज मैंने आपको समझाई थी वो लगभग 96 या 97% की इनकम वहीं से आती है, और बाकी थ्री, 3.6% अदर सर्विसेज जो तीन मैंने आपको बताई थी, डेटा फीडिंग, एजुकेशन सर्विसेज और टेक्नोलॉजी, उससे तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट आती है। यानी मेन ट्रेडिंग और लिस्टिंग और कोलोकेशन से आती है। अब देखते हैं, अब हमने समझ लिया कि NSE पैसा कैसे कमाता है। अब देखते हैं कि पिछले 5 साल में NSE की परफॉर्मेंस कैसी रही है। जैसे कि आपको दो ग्राफ नजर आ रहे हैं, एक ग्राफ है Revenue का, एक है पैट। पैट मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो आप यहां देखिए Revenue जो था 2015 में वो लगभग 2200 करोड़ के आसपास था और 2020 में लगभग लगभग 4000 करोड़ हो चुका है। यानी पिछले 5 साल में NSE का Revenue ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। यानी ये बहुत ही शानदार सीएजीआर से ग्रो कर रहा है। अगर मैं पैट देखूं तो लगभग 1000 करोड़ था 2015 में, जो कि बढ़ के 2020 में कितना हो गया, लगभग 2000 करोड़। यानी जिस स्पीड से Revenue की ग्रोथ आ रही है ऑलमोस्ट उसी स्पीड से प्रॉफिट भी ग्रो हो रहा है। यानी हम इसको कंक्लूड कर सकते हैं कि पिछले 5 साल में NSE ने बहुत ही जबरदस्त परफॉर्म किया है। अब दोस्तों हम जानेंगे Top shareholders कौन है NSE के अंदर। तो जैसा कि लिस्ट बहुत लंबी है तो हमने कुछ 6-7, अ, मेन शेयर होल्डर्स यहां मेंशन करे हैं। इसमें सबसे बड़ा शेयर होल्डर जो है एलआईसी है। आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि जब NSE का 1992 में फॉर्मेशन हुआ था तो उस समय इंडिया के जितने बड़े-बड़े, अ, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन थे, जैसे एलआईसी, एसबीआई, आईडीबीआई, ये इनको शेयर दिए गए थे, प्लस कुछ बड़े, अ, इंटरनेशनल प्लेयर्स थे जिनको शेयर दिए गए थे। तो जैसे आप देख सकते हो अरांदा इन्वेस्टमेंट है, वेरासिटी इन्वेस्टमेंट है, इनके पास लगभग 5% के आसपास शेयर्स हैं। एसबीआई है, एसबीआई कैपिटल मार्केट है, इनके पास लगभग 4% के आसपास है। टाइगर ग्लोबल जिसके पास 3%, पाई अपॉर्चुनिटी फंड्स है जिसके पास 3% है। तो ये मैंने आपको एक मोटा-मोटा शेयर होल्डर बताने की कोशिश करी। इसके अलावा अगर मैं, अ, पॉपुलर इंडिविजुअल इन्वेस्टर की बात करूं तो राधाकृष्ण दमानी के पास भी अच्छी खासी Shareholding NSE की है। तो अब दोस्तों देखते हैं कि Peer Analysis करके देखते हैं कि जो BSE है वो NSE के कंपैरिजन में कहां खड़ा है और उसकी पिछले 5 साल में कैसी परफॉर्मेंस रही है। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है daily trading volume F Y ninety, F Y nineteen twenty का हमने डेटा उठाया है। तो आप ये देखिए कि NSE का जो कैश सेगमेंट है उसके अंदर 36,000 करोड़ का पर डे का ट्रेड होता है। उसको अगर BSE से कंपेयर करूं तो केवल 2676 करोड़ है। अगर एफएनओ सेगमेंट देखूं तो लगभग NSE के अंदर 92,538 करोड़ का ट्रेड पर डे होता है।
और अगर मैं BSE का देखूं तो केवल हजार करोड़ का है। अगर मैं करेंसी की बात करूं तो लगभग 19,835 करोड़ का ट्रेड करेंसी के अंदर NSE के अंदर होता है और BSE के अंदर केवल 535 का। तो अगर एवरेज ट्रेडिंग वॉल्यूम देखा जाए NSE का तो वो 34 टाइम्स ज्यादा है BSE से। इसका मतलब है कि NSE का जो साइज है ऑपरेशंस का, लिस्टिंग ट्रेडिंग का, वो बहुत ही बड़ा है BSE कंपेयर। अब अगर मैं रेवेन्यू ग्रोथ की बात करूं कि पिछले पांच साल में NSE और BSE में किस तरह की ग्रोथ आई है। NSE का मैंने दोस्तों आपको बताया था कि ऑलमोस्ट डबल हो चुका है पिछले पांच सालों में रेवेन्यू। और अगर मैं उसी कंपैरिजन को BSE को देखूं तो BSE ऑलमोस्ट फ्लैट है। आप देखिए मार्च 2015 में लगभग 520-25 के आसपास करोड़ का बिजनेस था और 2020 में भी लगभग उतना ही है। तो इसका मतलब यह है कि पिछले पांच सालों में BSE के अंदर कोई भी ग्रोथ नहीं आई है। और इनफैक्ट अगर आप इसका ट्रेडिंग वॉल्यूम देखोगे तो ट्रेडिंग वॉल्यूम इसका धीरे धीरे हर साल कम ही होता जा रहा है। अब हम देखेंगे वैल्यूएशन कि आज की डेट में NSE और BSE की वैल्यूएशन क्या है। दोस्तों NSE का अनलिस्टेड मार्केट के अंदर जो स्टॉक प्राइस चल रहा है वो 1850 का चल रहा है। जो एफ वाई ट्वेंटी वन का ईपीएस है, अभी हमारे पास नाइन मंथ्स के रिजल्ट अवेलेबल है NSE के, जो लगभग आपको साठ पैंसठ के आसपास का ईपीएस देते हैं। तो मैं अगले क्वार्टर का अगर ईपीएस जोड़ दूं तो हमारा जो एस्टिमेशन है वो ये है कि लगभग अस्सी रुपए का ईपीएस NSE का आएगा। तो उसको अगर मैं डिवाइड कर दूं तो प्राइस टू अर्निंग 23x होता है। और अगर आज की डेट में 1850 के ऊपर मार्केट कैपिटलाइजेशन निकालने की कोशिश करूं तो लगभग 91,000 करोड़ का आएगा। इसी को अगर BSE कंपैरिजन करूं तो BSE का भी स्टॉक प्राइस चल रहा है सात सौ रुपए का और एफ वाई ट्वेंटी वन का ईपीएस है पच्चीस, तो यानी प्राइस टू अर्निंग लगभग अट्ठाईस एक्स का आता है और मार्केट कैपिटलाइजेशन बत्तीस सौ। यानी अगर मैं NSE और BSE को कंपेयर करूं in, in terms of price to earning तो NSE BSE से अनलिस्टेड मार्केट के अंदर सस्ता अवेलेबल है। और मार्केट कैपिटलाइजेशन में बहुत बड़ा गैप है। वो गैप का रीजन मैंने आपको पहले समझा दिया है कि NSE पे जो ट्रेड हो रहा है वो लगभग 34 टाइम्स ज्यादा हो रहा है BSE से। NSE का जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो लगातार बढ़ रहा है, BSE का जो ट्रेडिंग वॉल्यूम वो लगातार कम हो रहा है। इसीलिए मार्केट के अंदर BSE को उतनी वैल्यू नहीं मिल रही जितनी NSE को मिल रही है। अब दोस्तों आता है कि प्राइस मूवमेंट क्या रही है NSE की लास्ट तीन सालों में, क्योंकि बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। 2017 के अंदर जब NSE का शेयर मार्केट में आया था, दोस्तों मैंने आपको जैसे पहले बताया कि जब NSE 1992 में फॉर्म हुआ था तो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स जैसे LIC, SBI, IDBI और बड़े-बड़े फॉरेन के जो फंड्स थे उनके पास शेयर्स थे। तो अब क्या है कि धीरे-धीरे जो बैंक्स हैं वो क्या करते हैं, हर साल कुछ ना कुछ ऑक्शन करके अपने शेयर मार्केट में सेल आउट करते हैं। तो फिर जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वो मार्केट से शेयर उठाते हैं, उसके बाद कई लोग इन्वेस्टर्स को शेयर बेचते भी हैं। तो इस तरह से बेसिकली मार्केट के अंदर NSE के शेयर आते हैं। तो अगर मैं 2017 की बात करूं तो 2017 में 700-800 के आसपास अवेलेबल था, 2008 में 1000 के आसपास हुआ, 2019 में 1200 हुआ, 2020 में लगभग 1500 हुआ और 2021 में अभी 1850 का है। तो पाँच साल में अगर मैं मूवमेंट देखूँ तो लगभग ये 700-800 रुपए से शेयर लगभग 1850 का हो चुका है। और इसके पीछे कारण भी ये है कि अगर आप ग्रोथ भी देखोगे तो इसकी शानदार ग्रोथ रही है और जो प्राइस को जस्टिफाई करती है। चलिए अब देखते हैं Interesting facts about NSE. तो जैसा कि पहला आप देखिए, NSE emerged the largest derivative exchange in the world based on volume of contract traded. दोस्तों डेरिवेटिव मैं आपको बताया future and options. Future and options आप स्टॉक्स में कर सकते हो, इंडेक्स में, या तो निफ्टी के अंदर या बैंक निफ्टी के अंदर कर सकते हो या करेंसी के अंदर कर सकते हो। तो अगर इन सब कॉन्ट्रैक्ट को जोड़ दिया जाए तो 2019 के अंदर ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेरिवेटिव एक्सचेंज था। Second, NSE was ranked as the second largest exchange in the world in respect of contract trading stock futures. तो जितने भी स्टॉक्स के अंदर फ्यूचर्स बाय या सेल किए जाते हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट बनता है, उसमें ये सेकंड लार्जेस्ट एक्सचेंज था 2019 के अंदर। Third, it was ranked number 1 in terms of contract traded in index options and currency future and options. यानी जो इंडेक्स है बैंक निफ्टी और निफ्टी और जो करेंसी के एफ एंड ओ के ऑप्शंस है, उनके अगर कॉन्ट्रैक्ट्स को जोड़ दिया जाए तो 2019 में दुनिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज था। In the cash equity segment, जो कैश सेगमेंट है, NSE was the rank third largest in the world based on number of trade in the year 2019। अगर 2019 में कैश सेगमेंट के सारे के सारे ट्रेड जोड़ दिए जाएँ तो सबसे ज्यादा, मतलब वर्ल्ड का तीसरे नंबर का एक्सचेंज था जहाँ पर सबसे ज्यादा कैश के अंदर ट्रेड हुआ था। और एफ वाई नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर आईपीओ के थ्रू 20,000 करोड़ रुपए NSE के प्लेटफॉर्म से रेस करे गए। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को आप जोड़ो तो वर्ल्ड के अंदर NSE एक अपना नाम बनाता है और इसने पिछले 10 सालों में बहुत बढ़िया, अ, काम भी किया है in terms of technology, in terms of easing out, कि जहाँ पर बहुत इजीली हम ट्रेड कर सकें और इजीली, अ, बड़ी-बड़ी कंपनीज पैसा रेस कर सकें। अब क्वेश्चन आता है तो उसको बाई कैसे किया जाए। NSE को बाई करना थोड़ा मुश्किल है। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि अगर आपको कोई भी अनलिस्टेड शेयर परचेस करना है तो सिंपली आपको हमें मेल करना है और हमें 3 डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कराने हैं, एक क्लाइंट मास्टर रिपोर्ट, एक कैंसिल चेक, एक पैन कार्ड। लेकिन एनएस और जो शेयर ट्रांसफर होते हैं वो एक दिन के अंदर शेयर ट्रांसफर हो जाते हैं, लेकिन NSE के अंदर ऐसा नहीं है दोस्तों। NSE के अंदर ड्यू डिलिजेंस बहुत ज्यादा है।
इसमें डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज्यादा होती है। डॉक्यूमेंटेशन एक प्रोसेस है, वो प्रोसेस हमें करके एक एग्रीमेंट बना के बायर सेलर का नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को भेजना पड़ता है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के जो बोर्ड होता है वो अप्रूव करता है, और जब अप्रूव होता है उसके बाद शेयर ट्रांसफर किए जाते हैं। तो, तो इस प्रोसेस के अंदर लगभग एक डेढ़ महीना या दो महीने कम से कम लगते हैं, क्योंकि NSE के अंदर ऐसा है कि NSE का शेयर कोई भी नहीं ले सकता। अगर आपको कभी सेबी ने बार किया हुआ है ट्रेड करने से, या आप पे कोई क्रिमिनल चार्जेस हैं, क्रिमिनल केसेस हैं, तो आप NSE का शेयर बाय नहीं कर सकते। तो इसीलिए पूरा का पूरा ड्यू डिलिजेंस NSE करता है और तभी ये शेयर अकाउंट में आते हैं। तो इसीलिए इसके अंदर जो मिनिमम लॉट साइज है वो या तो 2000 शेयर या कम से कम नहीं तो 1500 हजार शेयर का लॉट मिनिमम होता ही होता है। इससे नीचे इसमें ट्रेड होता नहीं है क्योंकि इसमें दो महीने का टाइम लगता है। That's it for this. Thanks for watching the video. इस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया कि NSE कैसे स्टार्ट हुआ था, ठीक है, NSE कैसे पैसा कमाता है, उसकी पांच साल की हमने फाइनेंशियल परफॉर्मेंस देखी, BSE से कंपेयर करने की कोशिश करी कि NSE कहां खड़ा है, BSE कहां खड़ा है, वैल्यूएशन निकाली, लास्ट तीन ईयर में हमने Price movement देखा, कुछ Interesting फैक्ट्स जाने और ये जाना कि NSE share को कैसे बाय किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपका, आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है तो हमारे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, और ऐसे ही वीडियो मैं आग, आगे भी आपके लिए बनाता रहूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।